Hello everyone, welcome back to my channel letstradewithprateek. तो आज जो हम एक stock एनालाइज करने वाले हैं उसका नाम है hathway cable and datacom. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो एक बार हम एक बार इसकी hathway की वेबसाइट पे चले जाएं तो हमें दिख जाएगा कि ये लोग एक तरह से लीडिंग इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हैं। ये लोग डिजिटल केबल टीवी देते हैं, ब्रॉडबैंड है और इंटरनेट लीज लाइन कनेक्शन है। और अगर एक बार हम इनके प्लान्स वगैरह देखें तो हम ये लोग अभी मेनली इन सिटीज़ में जो बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं इनमें जो इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं। और अगर हम प्लान्स देखें तो प्लान भी ठीक है। अगर 50 एम बी पी एस वाला कनेक्शन देखें तो इनका लगभग अनलिमिटेड है और वो 800-900 के आसपास पर मंथ चार्ज कर रहे हैं। तो ये एक मतलब एक तरह से लीडिंग कंपनीज़ हैं जो इंटरनेट प्रोवाइड करती हैं। तो एक बार हम इनका फाइनेंशियल चेक करते हैं। फाइनेंशियल अगर हम देखें तो कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है four thousand five hundred crore की, और बुक वैल्यू जो है वो है 22 और करंट प्राइस जो है वो भी बुक वैल्यू के पास में ही है। तो इससे पता चलता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ी है। एक बार हम प्रमोटर होल्डिंग अगर देखें तो प्रमोटर होल्डिंग हमको दिखेगी कि यहाँ पे 86% जो है वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है। और दूसरा अगर हम यहाँ पे देखें, कैलकुलेट करें तो ये 54% जो होल्डिंग है वो हमारी जियो के पास में है। तो मतलब इससे पता चलता है कि जियो ने जिस कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा है और 54% होल्डिंग है, मतलब ये कंपनी काफ़ी अच्छा, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्डिंग है। क्योंकि अगर इतना, इत, सिर्फ पब्लिक के पास अगर हम देखें, पब्लिक के पास सिर्फ और सिर्फ 4% है, बाकी सारा स्ट्रॉन्ग हैंड में है। तो इससे हमें share होल्डिंग पैटर्न पता चल गया कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एक, अब एक बार हम इसकी बैलेंस शीट देखते हैं। तो अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो वो ऑलमोस्ट 439 आया है सेल्स। तो अगर हम पुराने सेल्स देखें 12 क्वार्टर के, तो कुछ खास रेवेन्यू इंक्रीज़ नहीं हुआ है। पहले भी 400 होता था, यहाँ 450 हो जाता था। मार्च से जून में मार्च से थोड़ा ज़्यादा होता था, तो ऑलमोस्ट 400 450 लगभग इतना ही चलता था। तो अभी भी इतना है। तो इसमें इतना कुछ खास सेल्स जो है नहीं हुई है। लेकिन एक चीज़ जो है वो है इंटरेस्ट। पहले ये लोग इंटरेस्ट देते थे, मतलब जो लोन ले रखा था बैंक से वो 50, 60, यहाँ 82 करोड़, और वो अब ज़ीरो हो गया है। यानी कंपनी ने अपनी जो बोरोइंग है, जो लोन था, वो पूरा पूरा चुका दिया है। तो अभी ये एक तरह से डेट फ्री कंपनी है। तो अगर कोई कंपनी मतलब जो इतना अच्छा फील्ड में है, जो क्योंकि अभी जो पेंडेमिक की वजह से आ, सारी जो सारी कोई भी इंटरनेट कंपनी जो है ना जो प्रोवाइड करती हैं, वो भी मेट्रो सिटी में हो या कहीं पे भी हो, उनका बिज़नेस बहुत ग्रो हुआ है। क्योंकि हर इंसान को अभी जो है इंटरनेट चाहिए, क्योंकि सबको बिज़नेस है। कोई अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको स्कूल में पढ़ाई करना है तो उनको वाईफाई चाहिए। तो हर बंदे को जो है इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, जिसकी वजह से इनके जो मेरे को सेल लगता है कि वो ग्रो और, और ज़्यादा ग्रो करेंगे। क्योंकि इन्होंने अपने लोन चुका दिया है, इसकी वजह से क्या हुआ है कि इनका नेट प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज़ हो गया है। तो अगर हम इसका ईयरली वो देखें नेट प्रॉफिट, तो अगर हम सेल्स देखें तो सेल्स पिछले साल के बराबर ही है। पिछले साल भी लगभग 1800 था, अभी भी 1730 है। पर अगर हम नेट प्रॉफिट देखें, क्योंकि लोन नहीं है, लोन बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, सिर्फ 37 करोड़ का ही था और वो आगे जाके ज़ीरो हो चुका है, यानी अगले साल से ये बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा। तो जो इसका नेट प्रॉफिट आ रहा है वो है 253, जो कि अब तक का हाईएस्ट एवर, 2010 से जब से कंपनी इस्टेब्लिश हुई है तब से लेकर अब तक का हाईएस्ट जो है इनका ग्रोथ है। तो अब अगर कोई भी कंपनी जो है highest ever net profit post करती है और बिल्कुल बिना लोन नहीं है, इतनी स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट के साथ आती है और इतने अच्छे बिजनेस में आती है, तो उसका share price ultimately highest ever, highest ever अगर हम देखें तो 72 पे था, तो वो वहाँ जाना बनता ही बनता है। अब एक बारी हम इसके चार्ट analysis करते हैं। तो अगर हम इसका चार्ट देखें तो चार्ट करंट प्राइस जो चल रहा है वो ऑलमोस्ट 25-26 के आसपास चल रहा है, वो ऑलमोस्ट 26 चल रहा है। तो अगर हम यहाँ पे देखें और यहाँ पे देखें, जब एक और चीज़ जो है कि इतने लोअर लेवल पे इतनी हाई वॉल्यूम जो कि अब तक कभी नहीं आई, मतलब इतनी हाई वॉल्यूम, यहाँ तक हाई वॉल्यूम आज अभी तक पुराने टाइम से में देखा जाए तो नहीं आई है। तो जब इतनी हाई वॉल्यूम आती है लोअर लेवल पे और share प्राइस जब यहाँ से चलना शुरू होता है तो वो हाईएस्ट एवर तक पहुँचता है। पर अगर हम इसका एक बारी शॉर्ट टर्म analysis करें, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए मैंने भी मैंने भी इसमें इन्वेस्ट कर रखा है, तो मेरा जो टारगेट है वो है ये वाला थर्टी फाइव रुपीज़। थर्टी फाइव जो है इसका टारगेट है, जो कि मेरे हिसाब से आने में इसमें सिर्फ एक और एक क्वार्टर या दो क्वार्टर से ज़्यादा नहीं लगेगा। और अगर हम करंट प्राइस से अगर हम यहाँ रखें तो करंट प्राइस से अगर हम थर्टी फाइव तक जाते हैं तो थर्टी फोर परसेंट का गेन मिलता है। तो ये अगर हमको सिक्स मंथ में या एक साल में भी मिल जाता है, जो कि मिलेगा नहीं मेरे हिसाब से, सिर्फ छः महीने से ज़्यादा नहीं लगेगा इसको यहाँ तक आने में, तो ये थर्टी फोर परसेंट का गेन है। और अगर ये यहाँ से अगर हम इसको यहीं पे रख लेते हैं तो ये एक सौ सत्रह परसेंट का गेन मिलता है और ये आने में मेरे हिसाब से एक साल से ज़्यादा नहीं लगेगा। और मुझे जो लगता है कि इसका जो share प्राइस है वो कैसे वेरी करेगा, जैसे अभी तक मैंने देखा है कि ज़्यादातर जो भी इतने ज़्यादा रेजिस्टेंस होते हैं तो यहाँ से share हमेशा रिट्रेसमेंट लेता है। तो अगर आप लोग इसमें बाय कर रहे हैं, मैंने भी बाय कर रखा है, तो मैं पहले यहाँ पे बाय किया है और मैं इसको थर्टी फाइव पे सेल करूँगा, क्योंकि मुझे लग रहा है ये रेजिस्टेंस है और यहाँ से रिट्रेसमेंट होगा। और अगर रिट्रेसमेंट हुआ, थोड़ा बहुत हुआ, उसके बाद इसको दोबारा से परचेज़ कर सकते हैं और फिर इसको लंबे टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं। So I hope you like my video. If you have any questions do comment. Thank you.